गुड मॉर्निंग स्टूडेंट आपका ये जो चैप्टर है साइंस फिजिक्स का है क्लास टेंथ का है, ठीक है? तो जो लोग क्लास टेंथ में पढ़ते होंगे, वो लोग जानते भी होंगे इसको अच्छे से। इसको लगभग सब लोग पढ़ भी लिए होंगे। तो एक तरीके से रिवीजन के फॉर्म में एक एक वर्ड जो है, आप समय निकाल के जितना भी लंबा ये वीडियो बन जाए, मैं छोटा ही बनाने की कोशिश करूँगा। एक एक वर्ड आप जब समझ लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा और एक एक पॉइंट इसका इम्पोर्टेंट होता है एग्जाम में। अब कोई सोचेगा कि बस मैं नोट्स जो है पढ़ लिया तो उससे हो जाएगा, नहीं होगा, वो नोट्स के बाहर से भी तो आ सकता है। तो बुक आपका जो है मैंडेटरी है और बुक से ही आप हमेशा पढ़ने की कोशिश करेंगे। तो ये आपका एन जो मेन बुक्स होता है उसी से सारे क्वेश्चंस बनते हैं, कोई भी पेपर उठा के आप देख लीजिए। तो चलिए एक एक वर्ड जो है इसको मैं एक्सप्लेन करूँगा। जहाँ डायग्राम <coughs> समझाना होगा वहाँ डायग्राम भी बना दूँगा, वैसे ही ऑलरेडी डायग्राम बना रहेगा, आपको समझ में आ जाएगा, इसलिए मैंने बुक का हेल्प लिया। तो जो चैप्टर है आपका, थोड़ा मैं जूम कर दूँ आपको सब दिखाई दे। लाइट है, देखिए इसमें कौन कौन से टॉपिक हैं, एक रिफ्लेक्शन है और एक रिफ्रैक्शन है, ठीक, दोनों अलग अलग टॉपिक हैं, रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन। तो पहले देखिए क्या क्या है इसके बारे में, कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पढ़ के लेते हैं, एक एक वर्ड चलिए पढ़ते हैं, क्या दिक्कत है। We see a variety of objects in the world around us, however we are unable to see anything in dark room. Means इसके कहने का मतलब ये है कि बहुत तरह के जो ऑब्जेक्ट होते हैं हमारे वर्ल्ड में आसपास हैं, उसको जो है हम लोग डार्क रूम में, अंधेरे में नहीं देख सकते हैं, आसपास की चीज़ों को आप अंधेरे में नहीं देख सकते हैं। एक चीज़ मैं बताना चाहता हूँ कि इसका नोट्स का भी मैं <laughs> एक वीडियो बना दूंगा, ठीक है, ये बुक का है। तो तीन पैटर्न में रहेगा, एक नोट्स का बन जाएगा, एक बुक का बन जाएगा, फिर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर रहेगा, फिर उसके बाद में न्यूमेरिकल का, मतलब कि <coughs> उतने में आपका सफिशियंट हो जाएगा, जिसको जो अच्छा लगेगा वो पढ़ेगा। तो देखिए, on lightening of the room things become visible, मतलब जैसे ही आप रूम में क्या करेंगे, लाइटनिंग करेंगे, प्रकाश जो है उसमें जलाएंगे, लाइट को ऑन करेंगे तो वो ऑब्जेक्ट दिखने लगता है। What makes things visible during the day, the sunlight helps to us see object. दिन के समय में मतलब कौन सा ऑब्जेक्ट है जो हेल्प करता है हमें दिख-, देखने के लिए किसी ऑब्जेक्ट को, तो वो सन होता है, सूर्य का प्रकाश ही हम लोगों को दिन में सब कुछ दिखाता है। An object reflect light that fall it, this reflects light when receive by our eye. इसका मतलब ऐसे समझिए कैसे हम लोग देखते हैं, जैसे मान लीजिए ये कोई ऑब्जेक्ट है यहाँ पर, ठीक है, चलिए ये ऑब्जेक्ट हो गया, यहाँ से आप <coughs> ये मान लीजिए आँख है आपकी, ठीक है। तो स्टार्टिंग में क्या होता है कि लाइट जो होती है इस पे पहले जाके ऐसे जाएगी इस तरीके से, और उसके बाद इधर से इसका रिफ्लेक्शन होगा लाइट का, फिर ये वापस जो है लाइट इसी आँख पे ऐसे आती है, ठीक है। तो ये जो लाइट है इधर से गई है, इस साइड में मैं एरो बना देता हूँ, और फिर उधर से लाइट आई, तो बहुत सारी लाइट की बीम जो है इधर जाएगी और ऑब्जेक्ट से लाइट जो है इधर रिफ्लेक्ट होकर वापस आता है, रिफ्लेक्शन होता है, तो इधर आ जाएगा ऐसे। तो जो ये रिफ्लेक्शन होगा लाइट का, जैसे ही आँख पे लाइट पड़ेगा तो वो ऑब्जेक्ट क्या हो जाएगा, आपको दिखने लगेगा। यही चीज़ इसमें बताने की कोशिश किया जा रहा है, enable us to see object. उसके बाद जो है we are able to see through a transparent medium as light is transmitted through it. हम लोग केवल ट्रांसपेरेंट मीडियम में देख पाएंगे। ट्रांसपेरेंट मीडियम जैसे क्या होता है कि उसको समझिए। जैसे मान लीजिए आपका ट्रांसपेरेंट मीडियम एयर हो गया, एयर में आप देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद वाटर हो गया, वाटर हो गया, ग्लास हो गया, ये सारा ट्रांसपेरेंट मीडियम है। आप खुद फील कर सकते हैं कि आप कहाँ कहाँ देख पाएंगे। ओपेक मीडियम में आप नहीं देख पाएंगे। <coughs> ओपेक का मतलब जैसे कि कोई दीवार हो गया, घर हो गया, कोई सॉलिड ऑब्जेक्ट है जिसके आर पार लाइट नहीं जाती है तो हम लोग देख भी नहीं पाएंगे, ठीक है। There are a number of common wonderful phenomena associated with light such as image formation by mirror, the twinkling of star, the beautiful colours of rainbow, bending of light by medium and so on. कह रहा है लाइट की बहुत सारी प्रॉपर्टीज है वर्ल्ड में, जिसमें से आ जाता है आपका इमेज फॉर्मेशन हो जाएगा, जो कि मिरर से कैसे इमेज बनता है। ट्विंकलिंग ऑफ स्टार होता है, तारों का टिमटिमाना इसको बोलते हैं। ब्यूटीफुल कलर्स, रेनबो, रेनबो भी बनता है कितने कलर में, वो सब लाइट का इम्पेक्ट होता है। लाइट जो है बेंट होती है और अपार्ट होती है मीडियम में, किसी भी वन मीडियम टू अनदर, वो रिफ्रैक्शन वाले चैप्टर में पढ़ेंगे कि रेयरर टू डेंसर जाने पे लाइट का या डेंसर टू रेयरर में क्या होता है। तो इसमें कंबाइंड ये अभी पढ़ रहे हैं हम लोग प्रॉपर्टीज लाइट का, जिसमें रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन दोनों हैं। A study of the properties of light helps to, to us explore them by observing the common optical phenomena around us. We may conclude that light seems to travel straight line. Light को बताया जाता है कि लाइट जो है स्ट्रेट लाइन में क्या करती है, ट्रेवल करती है। आ, आगे के क्लास में आप पढ़ेंगे कि लाइट का जो पाथ होता है इस तरीके का कुछ होता है, बट ये जो इस तरीके का कर्व में जा रहा है राइट, ये बहुत ही छोटा होता है। इसकी वजह से ये वाला जो डिस्टेंस है इसका, ये एम्पलीट्यूड इसको बोलते हैं वेव का। तो ये बहुत छोटा होने के कारण हमको ऐसे स्टेट दिखता है, ठीक है। तो ये बोल सकते हैं कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक जैसे वेव होता है उसी तरह का लाइट का भी पाथ होता है, उसी को हम लोग स्ट्रेट पाथ मान लेते हैं। The fact that small source of light casts a soft shadow of an opaque object points to the straight line path the usually indicated ray of light. आप जैसे देखे होंगे घर में क्या होता है कि जैसे मान लीजिए ये घर का यहाँ पे कोई कॉर्नर है, ठीक है, और यहीं पे मान लीजिए एक यहाँ पर एक होल है, यहाँ पे मान लीजिए होल है। अब लाइट इधर जब इंटर करेगी तो आप देखेंगे कि ये लाइट की बीम सीधा आपके घर में इस तरीके से जाएगी, ठीक है। तो आप जहाँ पे भी टॉर्च को भी आप मान लीजिए एक टॉर्च आप लिए हैं इस तरीके का, चलिए मैं यहीं पे बना देता हूँ, फिर मैं इसको मिटा दूंगा। मान लीजिए ये टॉर्च है और इस टॉर्च से जो है लाइट जो है इधर आप देखेंगे कि इस तरीके से ये स्ट्रेट जाएगा इस तरह सीधा। अब इसको, अ, डिस्पर्स करना, डाइवर्ज और कन्वर्ट करना, ये डिपेंड करता है इसके पीछे लगे हुए मिरर के ऊपर डिपेंड करता है। इसमें जैसा अगर इसके अंदर, अ, डाइवर्जन वाला मिरर लगाएंगे तो ये इस तरीके का जाने लगेगा लाइट, और कन्वर्जन वाला रहेगा तो ये एक ही पॉइंट पे जाकर ऐसे क्या करेगा, मिला देगा। ये डिपेंड करता है उस पर, बट हमेशा एक स्ट्रेट पाथ में ही लाइट क्या करेगा, ट्रैवल करेगा, ठीक है। तो इसको मैं हटा देता हूँ क्योंकि इस पर कुछ लिखा हो उसको भी पढ़ना हम लोगों को। अब देखिए <coughs> यहाँ पर क्या है, If uh, an opaque object on the path, light becomes very small, light has tendency to bend around its not walk straight line, an effect known as diffraction of light. Then the straight line treatment optics using ray falls to explain phenomena such as diffraction. Light is wave which the study the higher classes. जो मैं बता रहा था कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की तरह लाइट चलती है, वो भी हायर क्लास में पढ़ेंगे, और इसका डिफ्रेक्शन होता है वो भी हायर क्लास में पढ़ेंगे हम लोग, बट यहाँ पे दिया है तो आप जान लीजिए। Again at the beginning twenty century the became known as the wave theory. Light often becomes inadequate for treatment of interaction light with matter, and light often behaves somewhat like stream particles, with the confusion about the true nature of light continue for some year till a modern quantum theory emerge. एक क्वांटम थ्योरी होती है, वो भी आप नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। लाइट से ही रहता है, इसमें हाइजेन का भी है, प्रिंसिपल लॉ होता है। Light is neither wave nor particle, ऐसा भी प्रूव किया उन्होंने। और new theory reconciles the particle property of light with the wave nature. और इसमें यह भी बताया गया कि लाइट का जो पार्टिकल्स होता है वेव नेचर का <coughs> होता है। मतलब यहाँ पे आप केवल लाइट पढ़ रहे हैं, इसमें पार्टिकल की बात नहीं पढ़ेंगे ना वेव की बात पढ़ेंगे, ये सब नेक्स्ट क्लासेस में है। इसके और भी सारे जो है फॉर्म्स होते हैं जो कि आपके सिलेबस में नहीं है, बट आपको जानना है कि आगे क्या पढ़ना है, ठीक है। तो अब इसमें क्या है, in this chapter we shall study phenomena of reflection and refraction lighting using straight line propagation of light. This basic, uh, this basic concepts, uh, will help us study some optical phenomena in nature. We shall try to understand the chapter reflection of light by spherical mirror. इसमें जो टॉपिक है यहाँ पे रेफरेंस में ये बताया जा रहा है कि आपको इसमें रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन पढ़ना है, ठीक है, और स्फेरिकल मिरर के बारे में पढ़ना है and refraction of light their application in real life situation. और रिफ्लेक्शन का क्या रियल लाइफ में बोल सकते हैं कि यूज है, एप्लीकेशन है, मतलब वो आपको फील भी होगा, ठीक है। अब जाके आपका चैप्टर जो है स्टार्ट होता है यहाँ से। रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट चैप्टर का नाम है आपका। तो a highly polished surface such as mirror reflects most of light falling on it. You are already familiar with the law of reflection of light. तो आप समझ सकते हैं यहाँ पे कि यहाँ पे एक डायग्राम मुझे अब बनाना पड़ेगा समझाने के लिए आपको। चलिए मान लीजिए ये आपका पॉलिश कोई मिरर है, इधर से मैंने इसको कवर कर रखा है, कवर ढका हुआ है, और इस पे लाइट का जो भी बीम है इस तरीके से इस पे से आया, डिस्पर्स हो, सॉरी रिफ्लेक्ट होगा, ये इधर चला जाएगा ऐसे। ये ओरिजिन है लाइट का, ये ऑप्टिकल पॉइंट हो गया इसका, रिफ्लेक्शन पॉइंट होगा इसका, यहाँ पे ए और ये बी हो जाएगा। उसके बाद में एक नॉर्मल ड्रॉ करते हैं हम ऐसे, तो यहाँ पर एक इंसिडेंट एंगल बनेगा और ये रिफ्लेक्टेड एंगल बनेगा। लाइट का ये पाथ था, इस तरह आया, उधर चला गया। आप पिछली क्लास में पढ़े होंगे कि इनका नाम क्या होता है। ये जो लाइट का जो रेज ऐसे जा रहा है उस सरफेस पे, इसका नाम होता है इंसिडेंट रे, इंसिडेंट रे। और ये वाला जो रे है ये आपका हो जाता है रिफ्लेक्टेड रे। ये जो एन है इसको हम लोग नॉर्मल बोलते हैं। उसके बाद ये वाला जो आई आपका जो एंगल है यहाँ, इसका नाम है इंसिडेंट एंगल इंसिडेंट एंगल, इंसिडेंट एंगल को एंगल आई से ऐसे डिनोट करते हैं। उसके बाद जो है यहाँ पर ये वाला जो आर है इसका नाम जो हो जाता है रिफ्लेक्टेड एंगल, रिफ्लेक्टेड एंगल, इसको जो है एंगल आर से हम लोग दिखाते हैं। तो आप समझ गए होंगे कि कौन सा इसमें इंसिडेंट एंगल है, कौन रिफ्लेक्टेड एंगल है, रेज कौन कौन सा है, incident ray, reflected ray, normal. आपसे अगर इंसिडेंट एंगल पूछे क्या है तो आप बोलेंगे द एंगल्स जो होता है सिचुएटेड बिटवीन, ठीक है, कहाँ पर, इंसिडेंट रे एंड नॉर्मल, तो वो आपका क्या हो जाएगा, इंसिडेंट एंगल हो जाएगा। और रिफ्लेक्टेड एंगल पूछ देगा आपसे तो नॉर्मल और रिफ्लेक्टेड रे के बीच में जो बिटवीन बनता है वो आपका रिफ्लेक्टेड रे हो गया, सॉरी रिफ्लेक्टेड एंगल हो गया। उसके बाद में आते हैं यहाँ पे, अब इसके लॉ होते हैं। लॉ में जैसे क्या है, पहला लॉ है कि the angle of incident is equal to the angle of reflection, मतलब कि ये जो एंगल आई होता है यहाँ पर जो बना हुआ है वो ये वाला जो एंगल है और ये वाला, ये दोनों इक्वल होते हैं। तो आप लिख सकते हैं angle I equal to angle R, ठीक है। The incident ray, the normal to the mirror and the point of incidence and reflected ray are line in the same plane. मतलब आप ध्यान से देखिए कि इसका जो है ये वाला इंसिडेंट रे और ये रिफ्लेक्टेड रे और नॉर्मल, ये सब एक ही प्लेन में जो है लाई कर रहे हैं, ठीक है। इसके बाद These law of reflection are applicable all type of reflection surface including spherical surface. You are familiar with the formation of image by plane mirror. Spherical surface में भी ये, अ, रिफ्लेक्शन होता है और प्लेन मिरर में भी होता है। What are the property of image? Image form by plane mirror is always virtual and erect. देखिए इस चीज़ को आप समझने की कोशिश करिए कि प्लेन मिरर में जो भी इमेज बनता है वो वर्चुअल और इरेक्ट होता है। मान लीजिए यहाँ पर एक मिरर है मेरा इस तरीके का, और <coughs> यहाँ पर मान लीजिए कोई ऑब्जेक्ट हम रख देते हैं, यहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट है, तो ध्यान दीजिए जब आप देखेंगे यहाँ पर इस इतना डिस्टेंस है आपका यह, तो ठीक जो है उतना ही दूर जो है इधर लगेगा कि ये ऑब्जेक्ट का इमेज इतना है, बिहाइंड लगेगा आपको। जैसे आप दीवार में कोई आपके मिरर लगा रहेगा, लगेगा कि दीवार के अंदर वो ऑब्जेक्ट आप उसको देख रहे हैं। तो ये जो, अ, अपीयरेंस है ये पहले इमेज जैसा इधर रहेगा उसी टाइप का बनेगा प्लेन मिरर में, जैसे इधर स्ट्रेट है ऐसे सीधा, इधर भी इधर बनेगा सीधा बनेगा, और यही वर्चुअल इमेज हमारा होता है, वर्चुअल इमेज होता है। और ये क्या होता है, इरेक्ट होता है।
अगर मान लीजिए ये ऑब्जेक्ट यहाँ पे जो है वन मीटर के डिस्टेंस पे है, तो इधर भी जो इमेज का डिस्टेंस होगा वन मीटर ही होगा। मतलब जितना डिस्टेंस पे ये ऑब्जेक्ट रखा रहता है मिरर के फ्रंट में, उतना ही जो डिस्टेंस पे उधर वो बनता है इमेज। उसके बाद वर्चुअल इरेक्ट बनेगा। मैं फिर से बता देना चाहता हूँ कि जैसे आप मिरर में देखते हैं अपना फेस, तो जो आपके सामने का जो डिस्टेंस होता है, जैसे ये वाला एरिया जितना भी है, ये वाला जितना भी एरिया है, ये भी इधर जाके इतना दिखता है इधर ऐसे, और उसके बाद फिर जैसे यहाँ पे ऑब्जेक्ट है उसी तरह यहाँ पे भी ये ऑब्जेक्ट दिखेगा। बट इसका जो वाइड है, जितना भी मोटाई है, जितना भी होगा, एक सेंटीमीटर होगा या आधा सेंटीमीटर होगा, ग्लास का मोटाई उतना ही है, बट उसके अंदर ऐसा लगता है, जबकि ग्लास के अंदर कोई प्लेस नहीं है। तो उस सिचुएशन को हम लोग वैसे इमेज को पर्दे पे नहीं ले सकते, कर्टन पे, तो वो वर्चुअल इमेज और इरेक्ट होता है, और जितने डिस्टेंस पे ये बनेगा उतना ही डिस्टेंस पे वो बनता है। तो यहाँ पर ये देखिए, ये बात लिखा हुआ है कि the size of image equal to the object of image, the image form है behind the mirror as a object in front it, जो मैं अभी आपको बता रहा था। Further the image laterally inverted, how would you image when reflecting surface curve and explore. अब देखिए लेटरली इन्वर्ट का मतलब क्या होता है, जैसे यहाँ समझिए, मान लीजिए इमेज में अगर आप कोई लेटर ए देखेंगे तो ये सिमेट्री लेटर होता है, ए ही दिखेगा, बट बी जब आप ऐसे देखेंगे तो ये बी कुछ ऐसे बन जाएगा। इसी को लेटरली इन्वर्ट बोलते हैं, लेफ्ट का राइट, राइट का लेफ्ट। अगर सी आप देखेंगे तो सी जो है ऐसे बन जाएगा, समझ रहे हैं आप। तो कुछ सिमेट्रिक लेटर होते हैं जो आपको उसी तरह दिखेंगे, जैसे ये है, इसका आप अपोजिट भी बनाएंगे तो यही बनेगा, या लेफ्ट का राइट करेंगे। इसी को लेटरली इन्वर्ट करते हैं। आप कॉपी में देखेंगे, सेल्फी फ़ोन में भी आप करेंगे कोई इमेज को तो वो उसी तरह दिखता है। तो उसके कहने का मतलब यही है लेटरली इन्वर्ट। अब आपको एक एग्जांपल देके समझाने की कोशिश किया जा रहा है यहाँ पे। The curve surface of a shining spoon, could you consider a curve mirror, the most commonly used type of curve mirror in spherical mirror. The reflecting surface of such mirror can be considered from a part of surface sphere. Such mirror reflecting surface are spherical is called spherical mirror. We shall study about spherical mirror some detail. पहले आप जानिए स्फेरिकल मिरर होता कैसे है, कैसे बनता है। ध्यान दीजिए, मान लीजिए ये आपके पास एक <coughs> बॉल है, इतना बड़ा मैं बना देता हूँ यहीं पे, और इसको आपने बीच से ऐसे काट दिया।
तो जैसे कटोरी होता है ना, उस टाइप्स का दो बन जाए। जैसे क्रिकेट का बॉल भी होता है जो चालीस पचास रुपये का मिलता है रबड़ वाला, वो अगर फट जाता है इस तरह बीच से तो कटोरी टाइप का दो बन जाता है। तो एक जो है मान लीजिए इस टाइप्स का बनेगा कि मैं यहाँ बना देता हूँ, वहाँ जगह नहीं है तो, और एक ऐसे बन जाएगा कुछ इस तरीके का। तो आप क्या करना है, अगर ध्यान दीजिएगा आप, अगर आप इस तरीके का कर देते हैं, इस तरह का, इस तरीके से इसको कवर कर देते हैं और ये बना देते हैं आप रिफ्लेक्सेड सरफेस, रिफ्लेक्टेड, एक सेकेंड, रिफ्लेक्टेड सरफेस, तो इसका नाम हो जाता है कन्वेक्स मिरर। ये कन्वेक्स बन जाता है। और जब आप इधर बाहर की तरफ पेंट कर देते हैं और ये वाला सरफेस आपका रिफ्लेक्शन सरफेस हो जाता है, तो ये इसका नाम हो जाता है कॉनकेव। ठीक है, तो इसी तरीके से आपके पॉलिश के ऊपर डिपेंड करता है। अगर बाहर इस तरीके से कॉनकेव में बाहर होता है तो अंदर की तरफ जो है लाइट जाती है, अंदर की तरफ लाइट जाती है। जैसे यहाँ पे कनकेव इस तरह याद कर सकते हैं, केव मतलब क्या होता है, गुफा, मतलब अंदर जब लाइट इंटर करेगी तो वो जो है कनकेव मिरर होगा। अब इसी हालो जो है बॉल से ये कट करके ये बनाए जाते हैं। अब ध्यान दीजिए कि अगर मान लीजिए आप इधर का पेंटिंग कर दिए, इधर से कवर कर दिए और इसके दूसरे वाले पार्ट को भी इधर से कर दिए, तो ये दोनों ही कौन सा <coughs> बन जाएगा, ये कनकेव बन जाएगा दोनों मिरर, ये क्या बन जाएँगे, कनकेव बन जाएँगे। लेकिन अगर आपने क्या किया कि इसको जो है अंदर की तरफ कर दिया इस तरीके से, तो ये दोनों मिरर आपके कन्वेक्स बन जाएँगे। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा। मतलब एक ही जो बॉल है, हॉलो बॉल है ग्लास का, उसको आप कन्वेक्स भी दोनों बना सकते हैं, कनकेव भी बना सकते हैं, और कन्वेक्स और कनकेव सेपरेटली भी आप बना सकते हैं। ठीक है, तो अब देखिए यहाँ पे जो लिखा है, यहाँ पे सिंपल से बात स्फेरिकल मिरर के बारे में जा रही है, बताने को बता दिया, लेकिन बुक का जानना जरूरी होता है। The reflecting surface of spherical mirror में कर्व्ड इनवर्ड आउटवर्ड, जो मैं बता रहा था कि सरफेस जो है रिफ्लेक्शन आप अंदर भी कर सकते हैं, बाहर भी कर सकते हैं। Spherical mirror whose reflecting surface curve inward that face toward the centre of spherical is concave mirror. तो ये वाला जो है कनकेव मिरर और spherical mirror whose reflecting surface curve outward is called convex mirror. मैंने दोनों को बता दिया।
अब यहाँ पर आप ध्यान दीजिए कि ये जो मिरर इसने भी बनाया है यहाँ पर है फिगर में, ये कनकेव मिरर है, बाहर की तरफ देखिए, इधर की तरफ जो क्या किया हुआ है, पेंटिंग किया हुआ है, ऐसे कवर किया हुआ है। और लाइट जो है इस कनकेव मिरर में इधर से जो है इंटर करेगी ऐसे और रिफ्लेक्ट होकर इधर आएगी ऐसे। उसी तरह इसमें आप ध्यान से देखेंगे कि यहाँ पे जो है इधर के जो है जो भी है पेंटिंग हुई है, लाइट इधर से जाएगी और रिफ्लेक्ट होकर इधर आएगी ऐसे। तो ये आपका क्या हो गया, कन्वेक्स हो गया है, ये कन्वेक्स है। तो <clears throat> इतना सफिशियंट है, आप समझ गए होंगे। उसके बाद इसमें मेन मेन पार्ट आता है कि आ, किसको क्या कहते हैं हम लोग, पोल क्या होता है, तो मैं इस तरीके से बता देता हूँ, ध्यान दीजिए क्योंकि इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स मतलब है। ये देखिए जो ये वाला मान लीजिए आपका मिरर है, या ये कॉनकेव है, तो इसका जो रिफ्लेक्शन सरफेस है, ये इसको रिफ्लेक्शन सरफेस बोलेंगे हम लोग। ठीक इसी के ये मिड पॉइंट को हम लोग पोल कहते हैं, यहाँ पे इसको पोल बोला जाता है। और अगर कोई भी लाइट की बीम इस तरीके से जाएगी तो रिफ्लेक्ट होके फोकस से होकर जाएगी, ठीक है। तो ये जो पॉइंट इसका क्या हो जाएगा, फोकस हो जाएगा। ये हर समय यही होगा कि अगर पैरेलल कोई लाइट जा रही है तो ये फोकस होकर ऐसे जाएगी, तो वो जिस पॉइंट से जाएगी उसका नाम फोकस हो जाता है। और जिस भी ये हालो बॉल से ये बना था उसका जो ये वाला जो सेंटर होता है, यहाँ से काटने के बाद जो यहाँ पे ये यही सी बन जाता है यहाँ पे ये। और पोल और सी के बीच का ये पीसी जो मेरा होता है ये, इसी को हम लोग रेडियस बोलते हैं, यही कैपिटल आर है। उसके बाद पोल और एफ का जो डिस्टेंस है यहाँ से पी एफ, तो यहाँ पर आप देखिए पी एफ जो मेरा होता है वो हमारा जो फोकल लेंथ हो जाता है। दो चीज़ इसमें थी, एक पीसी और एक पीएफ। उसके बाद आर जो रेडियस हो गया, ये फोकल लेंथ हो गया। अब देखिए सेपरेट कैसे कैसे लाइट जो है यहाँ पे पास करती है, इमेज फॉर्मेशन, ओके यहाँ पे नहीं दिया हुआ है। चलिए अब नेक्स्ट देखिए क्या है, आप रेडियस ये जान गए, फोकस जान गए। इसके बाद में आता है इमेज फॉर्मेशन। <coughs> उसके पहले देखिए बताया कि जो हमारा आर होता है ये टू एफ के इक्वल होता है, मतलब फोकल लेंथ का ट्वाइस होता है, या F equal to R by two होता है। ये न्यूमेरिकल में यूज होगा, आप इस फार्मूले के फॉर्म में इसको लिख सकते हैं आप।
उसके बाद इमेज फॉर्मेशन जो होगा स्फेरिकल मिरर से कहाँ कहाँ पे होता है, तो ध्यान दीजिए, ये यहाँ पर लिख दिया है ऐसे, इसको मैं अभी समझा देता हूँ कि ये चार्ट आप कैसे बनाएंगे, बहुत ये ईजिली होता है। चलिए मैं यहाँ पे समझाता हूँ इसको। चलिए यहीं पे एक मैं डायग्राम बनाता हूँ छोटा से। मान लीजिए ये आपका क्या है, कॉनकेव मिरर है, और ये आपका प्रिंसिपल एक्सिस है, ये पोल हो गया है, रिफ्लेक्शन सरफेस के मिड पॉइंट को पोल बोला जाता है, और ये आपका फोकस हो गया, और ये आपका सी हो गया। अभी जो है ऑब्जेक्ट है आप इनफाइनाइट पे रखें, यहाँ पर है। इनफाइनाइट का मतलब ये होता है कि दूर पता नहीं है, सॉरी इसका डिस्टेंस पता नहीं है कितने दूरी पर है वो। तो अगर यहाँ पर मान लीजिए ऑब्जेक्ट है पहली बात इनफाइनाइट पे, तो रेज इधर आएगी तो इमेज इसका जो इनफाइनाइट का फोकस पे बनता है। तो यहाँ पर देखिए बताया गया है कि जब इन्फिनिटी पे कोई ऑब्जेक्ट रहेगा तो इसका इमेज जो है कहाँ बनेगा, फोकस पे बनेगा, और बहुत ही वो छोटा बनता है, इसलिए इसको लिखा गया है कि हाईली डिमिनिश्ड बनता है, और रियल और इन्वर्टेड बनेगा। रियल इन्वर्टेड, और देखिए अभी <coughs> पीछे जो इमेज मैंने प्लेन में बताया था कि ये वर्चुअल, वर्चुअल और इरेक्ट है। जस्ट अगर इमेज ऐसे बनता है आपका तो इसको हम लोग इन्वर्टेड और रियल बोलते हैं। तो रियल इमेज हमेशा जो इन्वर्टेड और इन्वर्टेड होता है रियल इमेज मतलब, तो इस तरीके का यहाँ पे फोकस पे बनेगा। और जानिए कि अगर पोल से आप इधर के डिस्टेंस पे आएंगे तो इधर सारा साइन जो है निगेटिव का लिया जाता है, और पोल के इधर जाएंगे तो इधर सारा साइन जो है पॉजिटिव का लिया जाता है। साइन प्रॉपर्टी आगे पढ़ाया जाएगा, बट यहीं पे आप जान लीजिए तो अच्छा है। उसके बाद देखिए अब ऑब्जेक्ट को कहाँ पे लेके आए, जैसे ये सी है और ये इनफाइनाइट था तो इनफाइनाइट पे तो फोकस बनेगा। अब ऑब्जेक्ट मान लीजिए यहाँ पर आ गया, यहाँ लेकर आ गए हम सी और इनफाइनाइट के बीच में, तो जस्ट उसके जो है एक स्टेप जो है इधर ऑब्जेक्ट की तरफ जो है इमेज मूव करेगा, इधर आएगा, इनफाइनाइट की तरफ जाना चाहेगा वो, यहाँ पे इमेज बनेगा इसका सी और एफ के बीच में बनेगा। समझ में आया? ध्यान दीजिए, इनफाइनाइट पे रहेगा तो फोकस पे बनेगा, और जैसे सी और एफ के बीच में ऑब्जेक्ट आएगा तो सी और एफ के बीच में जो है इमेज बनेगा। तो यहाँ पे देखिए अगर आप सी बियॉन्ड सी रखते हैं तो बिटवीन कहाँ बनेगा, एफ और सी के बीच में बनेगा, और यहाँ पे भी डिमिनिश्ड बनेगा, रियल और इन्वर्टेड। रियल और इन्वर्टेड तब तक बनता रहेगा जब पोल के लेफ्ट साइड इधर से इधर से इंसिडेंट रे जा रही है इस मिरर पे, और इधर ही इमेज बनेगा हमेशा इसके अपोजिट डायरेक्शन में, मतलब जिधर से रेज जा रही है इंसिडेंट रे उसी के अपोजिट डायरेक्शन में अगर बनेगा तो हमेशा जो है रियल और इन्वर्टेड होगा, ये चीज़ आप जान लीजिए। उसके बाद सी और इनफाइनाइट के बीच में जब ऑब्जेक्ट हम रख दिए तो इमेज कहाँ बना, सी और एफ के बीच में। अब सी पर ऑब्जेक्ट को रखेंगे लाकर यहाँ पर, तो ध्यान दीजिए जब सी पे आप ऑब्जेक्ट को लाकर रखेंगे, यहाँ पर रख दिए तो इमेज भी यहीं सी पर ही बनेगा और इमेज जो होता है ऑब्जेक्ट के साइज का बनता है। तो यहाँ देखिए एट सी पर इमेज कहाँ बन रहा है, सी पर ही बन रहा है और सेम साइज का बनेगा, यहाँ पर भी रियल और इन्वर्टेड रहेगा, ठीक है। उसके बाद अब ऑब्जेक्ट जो है सी और एफ के बीच में आएगा, यहाँ पर आप ऑब्जेक्ट लेके आ गए तो अब ये इमेज जो है सी से जो है इनफाइनाइट और सी के बीच में इधर कहीं बनेगा ऐसे। तो ध्यान दीजिए यहाँ पर सी और एफ के बीच में हम ऑब्जेक्ट लेकर आए तो ये सी और इनफाइनाइट के बीच में बना और ये थोड़ा सा बड़ा बनेगा, इनलार्ज बनेगा, ये भी रियल और इन्वर्टेड रहेगा। अब इमेज कहाँ पे बन रहा है, सी और इनफाइनाइट के बीच में। अब ऑब्जेक्ट को ले जाएंगे हम सी एफ के बीच, अब फोकस पे इमेज को ला के रख दिए तो इमेज जो अब यहाँ पे इनफाइनाइट पे बनेगा, बहुत दूर बनेगा। तो अब जो है फोकस पे ऑब्जेक्ट को जब रखेंगे तो इनफाइनाइट पे बनेगा और ये हाईली क्या बनेगा, इनलार्ज बनेगा और उस समय भी रियल और इन्वर्टेड बनेगा। उसके बाद जो है अब ऑब्जेक्ट को पी और एफ के बीच में ला के रख दिया तो इधर बनेगा, बिहाइंड द मिरर इधर बनेगा और इनलार्ज बनेगा, या वर्चुअल और इरेक्ट बनेगा, बिहाइंड द मिरर बनेगा इमेज। तो यहाँ पे बिटवीन पी और एफ के बीच में जब ऑब्जेक्ट को लाएंगे तो बिहाइंड द मिरर बनता है, बहुत ही बड़ा बनेगा और वर्चुअल एंड इरेक्ट बनेगा। तो इसका रे डायग्राम भी है आगे, उसको मैं दिखा दूंगा। पहले आप इसमें समझिए कि रेज जो है कैसे कैसे जाती है। तीन रेज होते हैं, ये डायग्राम उन्हीं का है कि कैसे कैसे जाएगा। तो पहले मैं कॉनकेव का यहाँ पे बनाता हूँ। चलिए यहाँ पे मैं कॉनकेव ले लेता हूँ, यहाँ पे उसी के जस्ट बगल में कॉन्वेक्स। तो इनको जो है मैं इस तरीके से कर देता हूँ पेंटिंग, ये ऐसे हो गया। इसके रिफ्लेक्शन सरफेस का मिड पॉइंट पी है, यहाँ पर भी पी रहेगा। अब देखिए लाइट, ये फोकस है आपका और ये सी है। जब पैरेलल लाइट इस तरीके से आएगी तो इसका रिफ्लेक्शन होगा तो ये फोकस से जाएगी। किसकी बात हम कर रहे थे, कॉनकेव की कर रहे थे, ये कॉनकेव था। अब यहाँ मान लीजिए ये फोकस है और ये सी है। अब लाइट जो देखिए यहाँ पे पैरेलल इस तरह से जाएगी तो लगेगा कि फोकस से क्या हो रही है, आ रही है।
तो ये आपका कॉन्वेक्स हो जाएगा। इसमें सिम्स होता है कॉन्वेक्स में, रियल में नहीं होता है। उसके बाद दूसरा एक इसका फिगर बनेगा, फोकस वाला हो गया। अब चलिए मैं बनाता हूँ यहाँ पे, यहाँ पे बना लेता हूँ। ये पी है, पोल है उसका, और ये एफ हो गया और ये सी हो गया, ये एफ और ये सी। अब लाइट देखिए क्या होगा कि अगर मान लीजिए फोकस से अब लाइट लेके जा रहे हैं इस तरीके से, तो ये रिफ्लेक्शन के बाद में पैरेलल हो जाएगा इस तरीके से प्रिंसिपल एक्सिस के। और यहाँ पर भी अगर फोकस की टूवर्ड्स लाइट जा रही है तो इस तरीके से ये भी रिफ्लेक्ट होके पैरेलल हो जाएगा किसमें, कॉन्वेक्स में। एक कंडीशन और बचती है जो कि यहाँ फिगर में बना है, मैं यहीं पे समझा देता हूँ कि अगर सी से अगर इस तरीके से जा रहा है लाइट इधर से गया तो ये वापस उसी पर आ जाएगा। इधर भी अगर सी की तरफ जा रहा है लाइट इधर से तो ये वापस उसी रास्ते में वापस आ जाएगा। तो ये तीन सिचुएशन है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर <clears throat> ये वाला जो है पहला पॉइंट था यहाँ पर, देखिए यहाँ पर है ये वाला पहला पॉइंट है कि पैरेलल जाएगा तो फोकस से, और यहाँ फोकस जाएगा तो पैरेलल हो जाएगा, और ये वाला जो है सी से जाएगा तो उसी डायरेक्शन में वापस आ जाएगा। और एक फोर्थ वाला है कि अगर मान लीजिए लाइट इस तरीके से जाता है यहाँ पर, तब भी इसका रिफ्लेक्शन होगा इधर डायरेक्शन में होगा। तो यहाँ पे रिफ्लेक्शन आप लॉ के अकॉर्डिंग यहाँ इंसिडेंट एंगल बनता है और यहाँ पे रिफ्लेक्टेड एंगल बनता है, और दोनों इक्वल होते हैं। सेम प्रोसेस जो है कन्वेक्स में भी होता है और कॉनकेव में, ठीक है। अब इमेज फॉर्मेशन बाय कनकेव, जो मैंने वहाँ पे कंडीशन बताई थी कि इनफाइनाइट पर रखेंगे ऑब्जेक्ट तो कहाँ बनेगा, ये इसका रेज है। देखिए इनफाइनाइट पे देखें यहाँ पे ऑब्जेक्ट रखा गया है तो इमेज इसका कहाँ पे बनेगा, फोकस पे बनेगा। और ठीक सी और इनफाइनाइट के बीम बीच में ऑब्जेक्ट आ गया, मैं यहाँ पे इनफाइनाइट बना देता हूँ ऐसे। तो अब इमेज देखिए फोकस से सी और एफ के बीच में आ गया, आप ध्यान से देख सकते हैं। मतलब हाफ स्टेप जो है इधर आ रहा है, लेफ्ट साइड में जा रहा है और इमेज जो है हमारा राइट साइड में जा रहा है। अब उसी तरह ये ऑब्जेक्ट जो था सी और इनफाइनाइट के बीच में था, अब ये ऑब्जेक्ट खुद सी पे पहुंच गया और यही सी पे इमेज बन गया इसका, और सेम साइज का यहाँ पे बनता है इमेज। उसके बाद में अब ऑब्जेक्ट कहाँ चला गया, सी और एफ के बीच में चला गया, तो ये इमेज जो है मेरा सी और इनफाइनाइट के बीच में बनेगा। उसके बाद ऑब्जेक्ट जो है खुद बी पे पहुंच जाएगा और इमेज जो है यहाँ पे इनफाइनाइट पे बनेगा, ठीक है। फिर ये जो है पोल और एफ के बीच में जब ये ऑब्जेक्ट आ जाएगा तो ये बिहाइंड द मिरर बनेगा और इनलार्ज बनेगा। ये वाला फिगर बच्चे नहीं बना पाते, एफ वाला, मैं एफ वाला बना दे रहा हूँ, देखिए कैसे बनता है। रुकिए थोड़ा सा हमको स्पेस करने के लिए मैं जूम कर लेता हूँ।
ये ये रहा। देखिए ऐसे जो है आप पहले क्या करेंगे, रुकिए कलर थोड़ा मैं डार्क ले लेता हूँ। ये आपका पोल है, यहाँ पे एफ है और ये आपका क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। अब ऑब्जेक्ट को कहाँ पे रख रहे हैं आप, पी और एफ के बीच में रख दिए। अब एक रेज ऐसे आई तो ये फोकस से इधर चली गई। उसके बाद दूसरा वाला जो रोज रेज है, अब इनको सी से जो इनको आप इधर पीछे की तरफ इस तरह बढ़ाएंगे तो जहाँ पे वो कट करेगा वहीं पे ऑब्जेक्ट बन जाएगा। ये मान लीजिए ए बी डैश हो गया, इस ऑब्जेक्ट का नाम था ए बी। इस तरीके से ये बनता है, ठीक है, जो कि यहाँ पे बना हुआ है आप देख सकते हैं। इमेज फॉर्मेशन में आप यूज ऑफ कॉन्केव मिरर की बात आती है कि यूजेस क्या होते हैं इसके, ध्यान दीजिए use, use of concave mirror. तो concave mirror commonly use torch, search light and vehicle, vehicle जो होता है headlight to powerful parallel beam light. जितने भी टार्च होते हैं आप देखेंगे पीछे जो है इसके लगा रहता है, जैसे कि आप मान लीजिए ये टार्च है आपका, ये, ये वाला जो सरफेस रहता है यहीं पर जो है वो कॉन्केव मिरर लगा रहता है, अंदर की तरफ में होता है वो, ठीक है। और इस टॉर्च में से जब लाइट जो होता है तो ये बीम जो है बहुत दूर तक इसको ये रिफ्लेक्ट करने की कोशिश कराता है। सेम यही अब लाइट जो है आप चाहे किसी, अ, गाड़ी में लगा लीजिए, व्हीकल में लगा लीजिए, ठीक है, वहाँ पर भी इसी तरीके का बीम जो है क्रिएट करता है। Often use the saving mirror to see large image face. Concave mirror में क्या होता है कि अगर आप अपना फेस देखते हैं तो बहुत बड़ा फेस दिखाई देता है, एक फ़ायदा ये भी है। डेंटिस्ट जो है यूज करता है कनकेव मिरर लार्ज इमेज को, टीथ को देखने के लिए अपोजिट साइड से। जैसे यहाँ पे समझिए, बच्चे नहीं समझ पाते कैसे, मान लीजिए ये आपका लोअर जॉ है और यहाँ पे जो है ऐसे दांत हैं इसमें ऐसे ऐसे। अब इसके इसी ये वाला दांत जो है आपका डिफेक्ट है, पीछे साइड से है, आगे से नहीं दिख रहा है, ये जो है बिहाइंड में जो है इसके डिफेक्ट है। तो आप सामने से इस, इस तरीके से देखेंगे तो ये पीछे वाला पार्ट नहीं दिखेगा। तो वो क्या करेगा कि इस तरीके का एक हैंडल लगा रहता है, यहाँ पे एक कॉनकेव मिरर रहेगा इस तरीके का, इसी को जो क्या करेगा वो यहाँ पर इंटर करेगा और ये मिरर जो है इधर से स्मूथ रहेगा, बाहर की तरफ जो ये स्मूथ रहता है, और इसी पर जो है इमेज जो है फॉर्म होगा वो बिहाइंड the जो भी है।
दांत जो भी डिफेक्ट है। तो जब वो फॉर्म होगा मतलब कि ये वाला जो हैंडल टाइप का इस तरीके का लगा रहेगा, इसमें मिरर लगा रहता है और इस वाले दांत का जो है वो जो भी रहेगा सिचुएशन यहाँ पे इमेज में दिख जाएगा और यहीं से वो डॉक्टर इस तरह सीधे देख लेगा इसको, तो वो समझ जाएगा कि मतलब क्या प्रॉब्लम्स है, वो देखने के लिए जो है वो यूज किया जाता है। उसके बाद large concave mirror use to concentrated sunlight produce the heat solar furnace. जैसे देखेंगे आप एक ऐसे ही होता है सोलर जो भी भट्टी उसको बोला जाता है हिंदी में, मान लीजिए इस तरीके का बॉक्स टाइप का बना हुआ है, तो इसमें जो है एक प्लेन मिरर जो है यहाँ पे ऐसे लगा रहता है, सॉरी कॉनकेव मिरर लगा रहेगा, प्लेन मिरर मैंने बोल दिया, प्लेन मिरर का भी यूज होता है बट यहाँ पे कॉनकेव मिरर का होता है। तो लाइट जितना भी आएगा ये रिफ्लेक्ट होकर जो है इसमें चारों तरफ जो है रिफ्लेक्शन होगा इसका, तो इसमें जो है सनलाइट जो है हीट जो है प्रोड्यूस करेगा, हीट ज़्यादा जो है इसमें प्रोड्यूस करेगा। इस फॉर्म में भी इसको जो है यूज किया जाता है। उसके बाद जो कन्वेक्स मिरर का जो इमेज फॉर्मेशन होता है, कन्वेक्स मिरर का इमेज छोटा बनता है बहुत ही और वर्चुअल होता है। एक ही देखिए यहाँ पे सिचुएशन है, ये वाला इमेज इसका बना हुआ है, मतलब देखिए लाइट कैसे कैसे गई है, मैं इसको ओवरलैप कर दे रहा हूँ। एक रेज जो है जाएगा ठीक इस तरीके से, इधर से गया और इसी रास्ते में ये वापस आ जाएगा ऐसे, और दूसरा वाला जो लाइट रहेगा आपका इस तरीके से पैरेलल जाएगा और रिफ्लेक्ट होके इस डायरेक्शन में आ जाएगा। तो इसको लगेगा देखने वाले को कि यहाँ से आ रहा है, यहीं पे जहाँ पे ये दोनों कट कर रहे हैं वहीं पे इमेज बनेगा ए डैश बी डैश, इसका जो इमेज है यहीं पे बनेगा। ये इमेज जो होता है वर्चुअल होता है या वर्चुअल इरेक्ट और डिमिनिश्ड होता है, बहुत छोटा होता है। तो फाइनाइट <coughs> डिस्टेंस पे <coughs> सॉरी थोड़ा खांसी भी आ रहा है मुझे। उसके बाद देखिए अब इसका एक ही कंडीशन, अगर इनफाइनाइट पे आप रखेंगे तो इमेज फोकस पे बनेगा जैसा कि कॉनकेव का बनता था, और हाईली डिमिनिश्ड मतलब पॉइंट साइज का बनेगा, और वर्चुअल और इरेक्ट रहेगा। वही जो है अब पोल और यहाँ पर पोल इन्फिनिटी के बीच, मतलब कि यहाँ पे देखिए पोल है यहाँ पे और इधर इन्फिनिटी है आपका, इसके बीच में अगर आप यहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट रखता है तो ये इरेक्ट बनता है और डिमिनिश्ड बनेगा, इरेक्ट और वर्चुअल बनेगा। तो इसको माना जाता है कि एक ही टाइप का ये इमेज बनता है, ठीक है।
तो अब इसका इसका भी यूजेज होता है कन्वेक्स का। कन्वेक्स का देखिए यूज कहाँ होता है, यहाँ पर है। देखे होंगे ऑटोमोबाइल जो कार होता है, बाइक होता है, तो उसमें एक साइड में जो है मिरर लगा रहता है, उसको रियर व्यू बोल भी बोलते हैं हम लोग। वो पीछे का साइड जो भी रहता है वो बड़े वाले एरिया को एक छोटे छोटे एरिया में वो दिखाता है। मतलब कॉन्वेक्स मिरर का यूज जो है रियर व्यू व्हीकल में होता है। This mirror fitted the side of vehicle embedding enabling driver to see traffic behind him, facilitate safe driving. Convex mirror are preferred because they always give the erect through diminished image. मतलब आप समझिए कि इतना बड़ा अगर एरिया है मेरा, यहाँ पर वो बाइक चला रहा है, इतने बड़े एरिया में बहुत लोग हो सकते हैं, ऐसे ऐसे रोड पे वो जा रहा है। ये मान लीजिए रोड है, इधर एक बाइक वाला है और इधर जो है इसके मान लीजिए यहीं पे मिरर लगा, तो इतने बड़े एरिया को ये कवर कर रहा है और ये बहुत ही ईजिली जो है इसमें देख पा रहा है कि क्या क्या पीछे है, तो इसका एक्सीडेंट होगा नहीं, वो पीछे से जान जाएगा वो, ठीक है। तो चैप्टर देखिए <coughs> इसमें यही था। एक प्लेन मिरर का जो यूज है इसमें नहीं लिखा तो मैं बता देता हूँ। जैसे मान लीजिए प्लेन मिरर का यूजेज क्या होता है। मान लीजिए ये रोड है, इस तरीके से आप हाईवे पे जा रहे हैं और इधर से ये ऐसे बेंट हो गया ये रोड, इधर से लोग जा रहे हैं, इधर से कुछ लोग इधर से भी जा रहे हैं, इधर आएगा भी जाने वाला, तो ठीक जो है प्लेन मिरर जो है यहाँ पर लगा दिया जाएगा इसी कॉर्नर पे ऐसे करके, ठीक है। तो इधर वाला आदमी जो है, इधर वाला जो है इधर के लोगों को देख लेगा और इधर वाला इधर के देख लेगा। ये जो है ब्लाइंड टर्न इसको भी बोला जाता है, अंधा मोड़, कि मतलब एक दूसरे को कोई स्टेट नहीं देख पा रहा है, तो एक दूसरे को देख लेगा तो एक्सीडेंट नहीं होगा। और प्लेन मिरर का यूज जो है आप घरों में भी करते हैं, सिंपल समझ सकते हैं आप। तो प्लेन मिरर का यूज आप घरों में भी करते हैं। और साइज जो होता है प्लेन मिरर की एक और प्रॉपर्टी, अगर मान लीजिए आपको फुल इमेज आपको देखना है अपना, तो फुल इमेज देखने के लिए आप क्या करेंगे कि अगर मान लीजिए आपकी हाइट सिक्स फीट है तो अपने हाइट का हाफ थ्री फीट का इमेज अगर, सॉरी थ्री फीट का अगर मिरर रहेगा तो आपको जो है फुल इमेज आपको दिख जाएगा। मतलब ये ऑब्जेक्ट है, साइज है और ये मिरर का साइज हो जाएगा फुल इमेज देखने के लिए।
तो आप प्लेन मिरर के बारे में जानेंगे कि मतलब अगर आपको पूरा फुल साइज का इमेज देखना है अपना मिरर में तो आपके हाइट का हाफ रहना चाहिए, ठीक है। और नॉर्मली आप डेकोरेशन में भी यूज कर सकते हैं, सजावट में प्लेन मिरर का। आप देखेंगे कि शोरूम में जाते हैं तो वहाँ बहुत सारा मिरर लगा रहता है, लाइट रिफ्लेक्ट होती है तो उसे लाइट इंक्रीज रिफ्लेक्शन के वजह से वहाँ का व्यू थोड़ा अच्छा दिखता है और डेकोरेशन भी एक तरीके का वो इधर उधर का इमेज बार बार दिखता है तो अच्छा लगता है, उसके लिए भी यूज आप कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए कुछ क्वेश्चन है, जैसे कि prince define the principal focus of concave mirror की बात किया गया है। तो सिंपल आप पहले क्या बनाएंगे कि कनकेव यहाँ पे ऐसे मिरर बना लेंगे और यहाँ से लाइट जो है एक ले जाएंगे पैरेलल प्रिंसिपल एक्सिस के, और जहाँ से ये बेंट हो जाएगा रिफ्लेक्ट होकर इस डायरेक्शन में, यही पॉइंट आपका क्या हो गया, फोकस हो गया। तो डिफाइन द प्रिंसिपल फोकस तो बोलेंगे <coughs> व्हेन रे ये है, ठीक है, <coughs> parallel to its principal axis move कर रहा है toward the principal axis after the reflection its path which point, ठीक है, ऑफ प्रिंसिपल एक्सिस, जहाँ पर ये जिस पॉइंट से ये पास कर रहा है वही पॉइंट जो है आपका क्या हो जाएगा, फोकस हो जाएगा। तो सिंपल इसका डेफिनेशन लिख देंगे, a point on the principal axis at which a light ray parallel to the principal axis convergence after reflection, ठीक है, कन्वर्जेंस आफ्टर रिफ्लेक्शन। तो ये आपका क्या हो जाएगा, उसका डिफिनीशन हो जाएगा। अब जैसे यहाँ पर देखिए क्या दिया हुआ है, आपको डिफिनीशन नहीं समझ में आया तो मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ कि आप एग्जाम में कैसे लिखेंगे। लिखेंगे आप a point on the principal axis at which a light ray parallel to the principal axis convergence after reflection, ठीक है, ये फर्स्ट वाला क्वेश्चन था। कह रहा radius of, uh, curvature spherical, uh, mirror है ट्वेंटी सेंटीमीटर है, what is the focal length है। तो आर अगर आपको ट्वेंटी सेंटीमीटर अगर गिवन है तो एफ इक्वल टू क्या हो जाता है, आर बाई टू। ये फार्मूला है, पीछे मैंने बताया था आगे। तो एफ इक्वल टू आर हमारा ट्वेंटी है और यहाँ पे टू से डिवाइड हो जाएगा, टेन टाइम में कंटिन्यू हो जाएगा, टेन सेंटीमीटर जो है इसका फोकल लेंथ हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे मिरर नहीं बताया है कौन से मिरर का और रेडियस ऑफ कर्वेचर दिया था, क्योंकि अगर वो कनकेव रहता तो निगेटिव में फोकल लेंथ लिखते, कन्वेक्स रहता तो पॉजिटिव में। जो साइन प्रॉपर्टी इसी के बाद है उसमें ये बात बताई जाएगी। अब देखिए यहाँ थर्ड में क्वेश्चन क्या है, name a mirror that can give erect and enlarge image and object. तो देखिए इरेक्ट भी है और इनलार्ज भी है, तो कौन से मिरर में होगा, कनकेव में होगा यह, ठीक है। इसका आंसर क्या हो जाएगा, कनकेव।
अब कोई कहेगा कन्वेक्स में भी तो बनता है इरेक्ट इमेज बनता है, बट उसमें जो है डिमिनिश्ड इमेज बनता है, इनलार्ज नहीं बनता है। और कनकेव में भी एक ही कंडीशन में बनेगा जब ऑब्जेक्ट यहाँ पे P है और ये F है और इसी के बीच में ऑब्जेक्ट रखेंगे तब, और ये बिहाइंड द मिरर बनता है इमेज। लास्ट वाली कंडीशन है, मतलब यहाँ पे P रहेगा और ये F है, इसके बीच में ऑब्जेक्ट है तो ये बिहाइंड द मिरर इमेज बनेगा और बहुत ही बड़ा बनेगा, इनलार्ज बनेगा ऐसे, ठीक है। ये बिहाइंड द मिरर इधर बनेगा। ऐसा जो है सिचुएशन में रुके मैं दिखा देता हूँ आपको कहाँ गया वो। ये, ये रहा, ये वाला सिचुएशन है कि P और F के बीच में ऑब्जेक्ट है, ठीक है, F वाली सिचुएशन है और इनलार्ज इमेज बना और वो इरेक्ट बना। चलिए अपने टॉपिक पे आते हैं हम लोग। <coughs> वीडियो लंबा है उससे आप नहीं घबराएंगे, ठीक है, नहीं तो समझ में नहीं आएगा। एक बार आप समय निकाल के समझ लेंगे तो आपको एग्जाम में काम दे देगा। फोर वाला देखिए क्या आपका है, why do you prefer the convex mirror rear mirror. तो वही मैंने बताया कि जो लार्ज एरिया होता है, देखिए इतने बड़े लार्ज एरिया को अगर वो छोटे में दिखा रहा है, यहाँ पे मैं समझा रहा था वही, तो ईजिली होता है। अगर आप कोई कॉन्केव मिरर लगा देगा तो वो पीछे कोई गाड़ी आएगी, इतना बड़ा उसका साइज हो जाएगा, वो समझ नहीं पाएगा कि क्या आ रहा है पीछे से, एक्सीडेंट हो जाएगा उसका। अब प्लेन मिरर लगा देगा तो प्लेन मिरर की प्रॉपर्टीज़ क्या होती है कि वो सेम साइज का दिखता है। तो जित मान लीजिए ट्रक आ रहा है तो ट्रक इतना बड़ा क्या होना चाहिए, उससे दोगुना साइज का इमेज मतलब वो बनाता है, मतलब दोगुने साइज का मिरर चाहिए, तब वो जो इमेज पूरा ट्रक का देख पाएगा। तो ये पॉसिबल नहीं है लगाना, ठीक है। अब साइन की देखिए बात आती है स्फेरिकल मिरर में साइन क्या होती है, तो मैं यहाँ पे देखिए सिंपल समझा दे रहा हूँ, वहाँ पे क्या लिखा है उसको छोड़िए, आसान भाषा में समझिए। अब ये मान लीजिए कॉन्केव है, ठीक है, उसके बाद मान लीजिए यहाँ पे प्रिंसिपल है, ये प्रिंसिपल आपका एक है, ये फोल फोकस है और ये सी है। मान लीजिए ऑब्जेक्ट यहाँ पे आपने रख दिया। अब इमेज हमको बनाना है, मान लीजिए एक रेज आई इस तरीके से पैरेलल जा रही है, सॉरी थोड़ा पैरेलल बनाना था मुझे, ये पैरेलल गई, ये थोड़ा मिरर ऊपर तक है, और इसका जो रिफ्लेक्शन हुआ इधर फोकस से हो गया ऐसे, और एक सी से गई और इसी डायरेक्शन में वापस हो गई। इमेज हमारा यहाँ पे बन गया, ठीक। इस इमेज सॉरी ऑब्जेक्ट का नाम था ए बी और इस इमेज का बन गया ए डैश बी डैश। अब यहीं से स्टार्ट होता है कि आप कैसे जो है क्या इसको बोलेंगे, ध्यान दीजिए। रेज देखिए, रेज का डायरेक्शन ये है इंसिडेंट रेज का, तो जितना भी डिस्टेंस आप अपोजिट डायरेक्शन में रेज के लेंगे अपोजिट डायरेक्शन में, तो वो सारा का साइन निगेटिव हो जाएगा। अब जैसे यहाँ पर देखिए किसका किसका निगेटिव हो रहा है कि ये P और एफ, पी एफ है जो कि आपका फोकल लेंथ होता है, तो ये माइनस एफ होगा। और ये मिरर कौन सा है आपका, कॉनकेव है, तो हमेशा जो है कॉनकेव में जो फोकल लेंथ होता है वो निगेटिव होता है। इसीलिए मैं कह रहा था जो कि क्वेश्चन में जो 20 सेंटीमीटर 30 सेंटीमीटर अगर आपको रेडियस दिया है, फोकल लेंथ आपसे पूछेगा तो मिरर अगर बोल देगा वो कि कॉनकेव है, तो आप जब फाइंड करेंगे एफ की वैल्यू तो उसको निगेटिव में लिखेंगे, कन्वेक्स रहेगा तो पॉजिटिव में। उसके बाद में पी ए डैश जो मेरा है ये इमेज का है, तो इमेज को डिफाइन करते हैं माइनस बी होगा, ये भी माइनस में होगा। पी सी हमारा रेडियस है, ये भी माइनस are होगा, और पी ए मेरा ऑब्जेक्ट रखा है, ये भी माइनस you होगा। मतलब सब कुछ निगेटिव में होता है इसमें। एक कंडीशन में सिर्फ जो है इसका पी भी जो है पॉजिटिव में होता है, इमेज इसका पॉजिटिव में बनता है कि जब कंडीशन क्या होती है कि ऑब्जेक्ट को, यही वाला कंडीशन अभी मैंने पीछे बताया था कि ये फोकस है मान लीजिए और ये सी है, ऑब्जेक्ट जो है कनकेव में जब पोल और यहाँ पर रहेगा, इसके बीच में रहेगा, जो इमेज यहाँ पे इस तरह इन्वर्ट सॉरी इरेक्ट बनता है, और इधर आप देख रहे हैं कि इंसिडेंट रेज इधर आ रहा है और इधर ही हम मेजरमेंट कर रहे हैं इसी के डायरेक्शन में, इसीलिए जो यहाँ पे भी जो है यह पॉजिटिव है, ये इमेज जो बनेगा पॉजिटिव बनेगा, सिर्फ एक कंडीशन में बनेगा। बाकी जो इसके जितने भी कंडीशन, पांच कंडीशन हुए वो रियल और इन्वर्टेड इमेज बनाते हैं। माइनस साइन यही बताता है कि front of mirror image form हो रहा है या ऑब्जेक्ट रखा गया है, और प्लस ये बताता है आपको कि बिहाइंड द मिरर हो रहा है, इमेज जो है बिहाइंड द मिरर है, ठीक। प्लस का मतलब वर्चुअल इरेक्ट, अपोजिट डायरेक्शन में इसके रहेगा तो निगेटिव। देखिए ये जितने भी हैं अपोजिट डायरेक्शन में इधर जा रहे हैं सब, यहाँ से आप देखिए जो भी मेजरमेंट हम कर रहे हैं अपोजिट डायरेक्शन में कर रहे हैं, तो ये जो है निगेटिव हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ निगेटिव, और इसके डायरेक्शन के इधर आप चले जाएंगे सेम डायरेक्शन में तो ये आपका पॉजिटिव हो जाएगा, ठीक। उसके बाद उसी तरह देखिए ये कॉनकेव में कन्वेक्स में भी होता है। कन्वेक्स का मैं यहाँ पे बना देता हूँ। जैसे देखिए यहाँ पर भी वही फिगर है, मान लीजिए डायरेक्शन देखिए इधर है इसका रेज का, इसके अपोजिट आप जाएंगे तो ये निगेटिव में मेजरमेंट होगा, और सेम डायरेक्शन में अगर आप मेजरमेंट करेंगे तो पॉजिटिव में होगा। तो कनकेव में जितना भी इमेज बनता है इधर ही बनता है, एक इधर बनता है पीछे, वही पॉजिटिव हो गया सिक्स वाले कंडीशन में। और कन्वेक्स में जो इमेज जो है बिहाइंड बनता है उसका हमेशा पॉजिटिव होता है। तो यहाँ मैं लिख देता हूँ जो कन्वेक्स होता है मेरा कन्वेक्स में देखिए उसमें यू जो भी होगा, पी ए मान लीजिए, रुके यहाँ पे मैं इमेज पहले एक बना लेता हूँ कन्वेक्स के लिए। ये मान लीजिए आपका कन्वेक्स मिरर है, ये पी है, ये एफ है और ये सी है। उसके बाद देखिए यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट मैं रखा हूँ, पैरेलल जा रहा है, फोकस से जाएगा ऐसे, और एक जो है सी की तरफ जा रहा है, इसी तरह वापस हो जाएगा। तो इमेज यहाँ पर फॉर्म हुआ, ये हमारा ए बी है, A dash B dash image बना। अब यहाँ ध्यान देने वाली बात आप देखिए क्या हो रहा है कि डायरेक्शन हमारा इधर है रेज का, रेज है, और मेजरमेंट देखिए हम इधर क्या कर रहे हैं, अपोजिट डायरेक्शन में केवल एक ही मेजरमेंट कर रहे हैं, वो क्या कर रहे हैं, यू है हमारा, बस ऑब्जेक्ट को यू बोलते हैं, ये हमारा ऑब्जेक्ट है। तो यहाँ पर जो पी ए मेरा ऑब्जेक्ट है ये माइनस में हो जाएगा, बाकी जो फोकल लेंथ जो है पी एफ डायरेक्शन के में के ही दिशा में है, वो इंसिडेंट रे के, वो प्लस में हो जाएगा, और पी ए डैश जो है मेरा प्लस बी हो जाएगा, और पी सी जो है वो प्लस are हो जाएगा। मतलब सब कुछ प्लस में रहता है, सिर्फ ऑब्जेक्ट जो है इसमें क्या हो जाएगा, निगेटिव में रहेगा, क्योंकि ऑब्जेक्ट फ्रंट ऑफ मिरर हमेशा रहेगा, तभी इमेज फॉर्म होगा। तो आपसे अगर कन्वेक्स मिरर में पूछेगा कि रेडियस ऑफ कर्वेचर जो भी दिया है उसका फोकल लेंथ बताइए तो पॉजिटिव में, और न्यूमेरिकल में जहाँ पे भी आपको कह देगा कन्वेक्स, इसका मतलब यह पॉजिटिव में है। अब यहीं से ध्यान देखिए यू दोनों में निगेटिव है, तो न्यूमेरिकल में आप समझ लीजिए क्वेश्चन बनाते समय हमेशा you negative में रहेगा, और फोकल लेंथ भी क्लियर हो गया कि अगर वो कन्वेक्स है तो पॉजिटिव, कॉन्केव है तो निगेटिव, बच गया केवल आपका भी। भी डिपेंड करता है सिचुएशन के, ठीक है। <coughs> भी भी कन्वेक्स में जो है पॉजिटिव बनता है हमेशा। अब कनकेव बचा, कनकेव में जो है फाइव टाइम जो हमारा इमेज जो है निगेटिव बनेगा, एक टाइम पॉजिटिव बनेगा। तो ये यू वी एफ का रिलेशन है, ये फार्मूला होता है। और इन फार्मूला में एक मैग्निफिकेंस है। चलिए one upon F equal to formula आपका हो जाता है one upon U plus one upon V. U जो है आपका डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट है, distance of object from pole, जितना भी डिस्टेंस रहेगा सबको मेजरमेंट कहाँ से किया जाएगा, पोल से किया जाएगा। और भी जो है आपका है डिस्टेंस ऑफ इमेज है, डिस्टेंस ऑफ इमेज, ये भी पोल से रहेगा, ठीक है, फ्रॉम पोल। एफ जो आपका है फोकल लेंथ है। यही जो है तीन वेरिएबल है, इन्हीं के हेल्प से जो है न्यूमेरिकल बनता है। अब यहाँ पे मैं एक चीज़ बता देना चाहता हूँ यहाँ पे शॉर्ट में समझने के लिए कि अगर मान लीजिए आपका कॉन्केव है, आप न्यूमेरिकल सॉल्व कर रहे हैं, तो ध्यान दीजिए यू जो है आपका निगेटिव मिलेंगे और भी जो है <coughs> निगेटिव में रहेगा। कितने टाइप? फाइव टाइप्स। कब? जब फ्रंट ऑफ मिरर बनेगा तब। एक टाइप वो पॉजिटिव रहेगा, ये बिहाइंड द मिरर बनता है, उस समय जो है वर्चुअल और इरेक्ट इमेज होता है बिहाइंड मिरर। और एफ जो है इसमें कॉनकेव में माइनस में होता है। तो आप समझ गए होंगे न्यूमेरिकल लगाने में ये बहुत ही यूजफुल रहेंगे ये सब साइन। अगर मैं वही मैं उसकी बात करूं, कॉन्वेक्स की बात करूं, तो देखिए कॉन्वेक्स में क्या होता है, ये प्लस भी जो है प्लस में रहेगा हमेशा, एफ भी हमेशा प्लस में रहेगा और यू हमेशा निगेटिव में रहेगा। कन्वेक्स का फिक्स है एकदम, इसमें कोई हेरा फेरी नहीं है, इसी तरीके का ये हमेशा रहता है और इसमें कोई चेंजिंग नहीं है। इसके हेल्प से जो है आप न्यूमेरिकल बहुत ही ईजी लगा देते हैं, लगा सकते हैं। तो आई थिंक मैंने आपको सब कुछ बता दिया है, इसमें कुछ बचा नहीं है। अब न्यूमेरिकल स्टार्ट हो गया, एक्सरसाइज हो गया। अब रिफ्लेक्शन जो है ये अब मेरे सेकेंड वीडियो में रहेगा, एक वीडियो इसी का भी रहेगा। उसके बाद जो है मैं <clears throat> कंबाइंड जो है इनका न्यूमेरिकल करा दूंगा आपको, समझ रहे हैं आप, कंबाइंड जो है आपको न्यूमेरिकल करा दूंगा। देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट सब टॉपिक मैंने कवर किया, मैंने आपको अच्छे से समझाया भी। आशा करता हूँ आपको वीडियो समझ में आया होगा, आप कमेंट करेंगे और आपको वहाँ से भी मटेरियल मिल जाएगा। टेलीग्राम में आप जाके ज्वाइन हो जाइएगा इसके मेरे लिंक से। अभी टेलीग्राम जो है मैंने आज ही चैनल बनाया है, उसमें मैं मटेरियल डालूंगा, अभी आप केवल ज्वाइन हो जाइए। न्यूमेरिकल कोई भी रहे आपको स्टेप वाइज स्टेप बताया जाएगा, समझ में भी आएगा। सारा चैप्टर साइंस मैथ का आपको इसी चैनल में मिलेगा, धीरे धीरे सारा एग्जाम के पहले मिल जाएगा, आपके प्री बोर्ड से पहले। सिर्फ आपको करना कुछ नहीं है, <coughs> आपको फ्री ऑफ कॉस्ट, मैं नहीं कोई आपको नोट्स बेच रहा हूँ ना मटेरियल प्रोवाइड कर रहा हूँ पैसे से, आपको सिर्फ सब्सक्राइबर को इंक्रीज कराना है, ठीक है। इसी को आप, यही बस आपसे रिक्वेस्ट है और कुछ नहीं कि आप सब्सक्राइब करेंगे। <coughs> पहले तो अभी एक हज़ार सब्सक्राइबर नहीं हुए, नया चैनल है तो वन के जो है पहले हो जाए। यूट्यूब की जो मिनिमम जो है, जो भी है क्वालिफिकेशन, वो इंक्रीज हो जाए।
पहले तो ये कंप्लीट होगा, उसके बाद इंक्रीज होगा तो और सारे स्टेज मुझे मिलेंगे। पहले ये वन के तक ये पहुँचे। तो इसके लिए आप जो पढ़ने वाला लड़का होगा सिर्फ उसी को आप शेयर करेंगे अपने क्लासमेट को, अदरवाइज ऐसे लोगों से सब्सक्राइब नहीं कराना है जो वीडियो नहीं देखता, उसका कोई मतलब नहीं है। आप लाइक शेयर कमेंट करेंगे ज़रूर कि आपको किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए या कोई पर्सनल टॉपिक है जिसमें से आपको पर प्रॉब्लम हो रहा है किसी सब्जेक्ट में, उसका अलग से वीडियो बन जाएगा। बट ये होल चैप्टर था, होल चैप्टर का जो भी समरी है पूरा एकदम थ्योरेटिकल फार्मूला के साथ था। इसमें <coughs> एक फार्मूला और है यहाँ पे मैं भूल रहा था, उसको बता दूँ। M equal to minus V upon U H I upon H O होता है। ये मैग्निफिकेंस का है। न्यूमेरिकल जब सॉल्व होगा तो सारे फार्मूला पे चर्चा भी किया जाएगा। एम की वैल्यू देखिए अगर ग्रेटर देन वन है, इसका मतलब इमेज जो है ग्रेटर देन ऑब्जेक्ट के है। अगर एम की वैल्यू लेस देन वन है, इसका मतलब ये है कि ऑब्जेक्ट ग्रेटर देन आई के है। और एम अगर वन के इक्वल है, इसका मतलब ऑब्जेक्ट और इमेज दोनों क्या है, इक्वल है। एक चीज़ और यहाँ पे बताया जाता है कि अगर एम की वैल्यू निगेटिव में आ गई तो ये रियल बनेगा इमेज और इन्वर्टेड होगा। और अगर एम की वैल्यू पॉजिटिव आ गई आपकी तो रुकिए इसको थोड़ा मैं कलर चेंज कर लूँ, हाँ पॉजिटिव आ गई तो ये वर्चुअल और इरेक्ट बनेगा। बस यही बताना था। उसके बाद थोड़ा से और समझ लीजिए, हाँ कि अगर इमेज के अकॉर्डिंग आपको पहचानना है कि आप बताइए कि ये कॉनकेव और कॉन्वेक्स, ये कॉन्वेक्स है और प्लेन कैसे जानेंगे, तो इसको ओरल सुन लीजिए। कॉनकेव में देखिए जब वो जाएगा कोई भी आदमी अपना चेहरा देखेगा तो इसमें जो है उसको लार्ज दिखेगा, उसके साइज से कन्वेक्स में स्मॉल दिखेगा, और प्लेन मिरर में जितना बड़ा कहा है वो साइज उतने बड़ा का इस, रुकिए मैंने इसको गलती से स्मॉल लिख दिया, सेम साइज लिखना था मुझे, इसको सेम साइज का दिखेगा वो, ये इसकी पहचान होती है। ठीक, और सारी प्रॉपर्टी है जो न्यूमेरिकल लगाते समय बताई जाएगी। इस वीडियो में थ्योरेटिकल पार्ट था और फार्मूला था, इतना ही। आपको जो टॉपिक नहीं समझ में आएगा आप कमेंट करेंगे, उसके लिए अलग से वीडियो बन जाएगा। ठीक है, आप मेहनत से पढ़ाई करिए। तब तक के लिए बाय बाय, गुड डे।